हाई फ्रेंग्स आजकल की भागंभाग वाली जूदिगी में हमें कई बार फूदि में भी आना जाना पड़ता है और उसका नतीजा ये निकलता है कि हमारी स्किन ने टैन हो जाता है और इसकिन काफी सांपली और मुर्शाई भी लगने पाथी है इस प्रेंग को कैसे दूर दिया जाए इसके लिए आज मैं आपको एक फेस पैक से खाऊंगी आये मेरे साथ के इस फेस पैक को बनाने के लिए हमें चाहिए संत्रे के छिल्के बेशन नीबू का रस चंदन पाउडर और कक्री चलिए तो शुरू करते हैं इसे बनाना इसके लिए हम सबसे पहले ये संत्रे के छिल्कों को कद्दू कस कर लेंगे और हमने जो जो कक्डी ली है इसे भी कद्दू कस कर लेंगे और अब हम इस सारे चीज़ को एक प्याली में डालेंगे और अब हम इसमें आदा चमच बेशन आदा चमच चंदर पाउडर और थोड़ा सा नीबू का रस और इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे यह हमारा फेस पेक तयार है इस फेस पेक को आप लगबर बीस मिन तक अपनी इसकिन में लगाए और उसके बाद थंडे पाने से थोड़े आप महसूस करेंगे कि धीरे धीरे आपका संटेन जाने लगा है और आपकी इसकिन तियर और सफिर दिखने लगी झाल